गुड इवनिंग इंडिया के दूसरे सेगमेंट में आज हम बात करेंगे सिविल सर्विसेज प्रीलिम एग्जामिनेशंस की तैयारी के बारे में, क्योंकि जल्द ही लगभग 10 दिन बाद तीन जून को ये एग्जामिनेशन होने वाला है। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Mrs.Ranjeeta Sharma.
Thank you sir.
आप आईसीएस 2019 बैच की टॉपर हैं, वन थर्टीएथ रैंक आपने हासिल की थी। बहुत बहुत शुभकामनाएँ।
Thank you sir.
चूँकि आपकी यात्रा अभी तय शुरू होने ही वाली है, मुझे लगता है आप इमीडिएट सीनियर हैं जो विद्यार्थी अभी अपीयर हो रहे हैं, तो आप उन्हें अच्छे से मार्गदर्शन दे पाएँगे। सिविल सर्विसेज का पूरा सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, इसके बारे में विस्तार से जानना चाहेंगे।
सर, ये examination Union Public Service Commission conduct कराता है हर साल। इट यूजुअली तीन स्टेजेस में एग्ज़ाम होता है। फर्स्ट स्टेज को हम प्रिलिमिनरी एग्ज़ाम कहते हैं, second mains, and third which is final stage is the personality test. So जो प्रिलिमिनरी स्टेज है, इंटरेस्टिंगली हर एक स्टेज में एक डिफरेंट काइंड ऑफ एबिलिटी आपकी टेस्ट हो रही है। जो प्रीलिम्स है वो ऑब्जेक्टिव टाइप ऑफ क्वेश्चंस उसमें आते हैं। दो पेपर होते हैं, पहला होता है जनरल स्टडीज़ का which is the actual qualifying paper जिससे आपकी आपका सिलेक्शन डिसाइड होता है, और सेकंड हमारा सिविल सर्विसेज एप्टीट्यूड टेस्ट होता है which is a general aptitude test, और ये एक क्वालिफाइंग एग्जाम होता है। इसको आपको सिर्फ थर्टी थ्री परसेंट स्कोर करना होता है और आप क्वालिफाई कर जाते हैं। और जब आप प्रिलिमिनरी एग्ज़ाम क्लियर करते हैं उसके बाद में आप मेंस एग्ज़ाम लिखने की आपको अपॉर्चुनिटी मिलती है which is a subjective paper. वहाँ पे uh, हमारे डिफरेंट सब्जेक्ट एरियाज़ होते हैं जो कवर होते हैं। फॉर इंस्टेंस जनरल स्टडीज़ है, उसमें you talk about polity, economics, environment, ये सारे जनरल स्टडीज़ के चार पेपर के अंडर कवर होता है। And apart from this there is an optional paper, उसके अंडर दो डिफरेंट एग्जाम्स होते हैं, paper one, paper two. And apart from this there is an essay paper और दो क्वालिफाइंग पेपर्स भी होते हैं which are compulsory in nature. One is English and the other one is any Indian language that you comfortable in. And anybody from any uh, background, somebody who's done a graduation in different stream, doesn't matter. You just have to be a graduate and uh, you're good to go to write the exam.
यानी जो विद्यार्थी डिस्टेंस लर्निंग मोड से ग्रेजुएशन करते हैं, क्या वो भी एलिजिबल हैं इसके?
Sir, I am <laughs> one of them. I have studied from uh, Delhi University School of Open Learning, uh, but uh, I got uh, this opportunity to write the exam and with the support of my parents, uh, thankfully qualify भी हो गया है। So ये जो myth है कि people from the premier institutes वही clear करते हैं, ये bust होना चाहिए। People from any uh, background can come and write the exam provided you're a graduate.
Ranjeeta ji, आपने बहुत महत्वपूर्ण जानकारी हमारे दर्शकों को दी है। दोस्तों, हमारे सामने एक जीवंत उदाहरण है। ओपन स्कूल से उन्होंने पढ़ाई की और 130वीं रैंक उन्होंने हासिल की है। अपने दिमाग के बैरियर्स को लगता है हमें दूर करने की आवश्यकता है। शिक्षा सीखने का एक माध्यम है, आप चाहे कॉलेज जाकर सीखें या ओपन स्कूल से सीखें, या फिर आजकल ऑनलाइन टूल्स भी बहुत सारे अवेलेबल हैं। क्या सीखा, कितना सीखा, वो ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है और आपने इस बात को प्रूव करके दिखाया है। कितना लंबे समय सफिशिएंट होता है तैयारी के लिए?
सर ये डिफरेंट इंडिविजुअल के लिए बहुत सब्जेक्टिव सा क्वेश्चन है क्योंकि आपकी एबिलिटी आप कितने टाइम से पढ़ाई के टच में नहीं है उस पर मेरे केस में ही हुआ था because I was working और मुझे थोड़ा टाइम लग गया ये अंडरस्टैंड करने में because the nature of exam is such that you have to understand the demand of the exam otherwise it extracts that time from you and it takes longer. So if you are right out of college you have better chances क्योंकि आप पढ़ाई ही कर रहे थे और इसके साथ में कंटिन्यूइंग आप पढ़ाई करनी है। और अगर आप समझ लेते हैं डिमांड ऑफ द एग्ज़ाम तो आपके लिए और भी ईजी हो जाता है। आपका सब्जेक्ट अगर आप सही से चूज़ करते हैं तो भी ईजी हो जाता है। So it varies depending upon your ability, very subjective.
पहले अपने आप को टटोलना ज़्यादा ज़रूरी है। आप ये ना सोचें कि दूसरे व्यक्ति ने सिर्फ दो साल में कर लिया या एक साल में कर लिया या तीन साल में लगा।
बिल्कुल सर,
अपनी एबिलिटीज़ क्या हैं, आपकी सब्जेक्ट टफनेस लेवल कितना है, और बिना किसी प्रेजुडाइज के बस दत्तचित्त होकर के हमें लग जाना चाहिए।
definitely, absolutely. You need to have an open mind when you walk into uh, the any examination for that matter. You need to have an open mind, but you need to come prepared. You need to know your tools in your arsenal. You need to know the, uh, the nature of the exam. So in a way, you need to study the exam before you study for the exam. That becomes very important. उसमें क्या आपको ज़रूरत है, क्या पढ़ने की, कैसे पढ़ने की, वो आपको समझने की ज़रूरत है। कुछ लोगों को ज़्यादा टाइम लग जाता है वो क्रैक कर, वो कोड क्रैक करने के लिए, कुछ लोग वो जल्दी कर लेते हैं। वही आई थिंक डिफरेंस क्रिएट कर देता है।
जी, आपने महत्वपूर्ण बात की कि क्रैक को आ, करना जो है, कोडिंग करना, जैसे कि हम याद करते हैं तो यूजुअली विजुअल मैप्स बना करके याद करते हैं। हर विषय का अपना अपना एक तरीका हो सकता है याद करने का, लेकिन अंततः अंततः आपको ठीक से याद होना ज़रूरी है।
जी बिल्कुल सर।
रिकलेक्शन आप
रास्ता कोई भी हो सकता है, आप तरीका आपका अपना हो सकता है, पर एक एक डेफिनेट लेवल ऑफ प्रिपरेशन आपको ज़रूरी है करना। अगर वो नहीं होगी तो आपका लिस्ट में नाम नहीं आएगा। ये जी।
बात नहीं बन पाएगी। जी, हम एग्जामिनेशन पैटर्न की बात करेंगे। किस तरह का एग्जामिनेशन पैटर्न प्रीलिम्स में होता है, फिर मार्क्स कैसे होते हैं और मार्किंग स्कीम क्या होती है?
जी। जी। सर प्रीलिम्स ऑब्जेक्टिव पेपर्स होते हैं, दो पेपर्स होते हैं, general studies and C SAT, और हर एक पेपर टू हंड्रेड मार्क्स का होता है, दो घंटे में पेपर होता है।
ये ऑफलाइन होता है पेपर?
uh, हाँ जी, ये सेंटर्स, हाँ जी, सेंटर्स में जाके आपको एक O M R sheet fill करनी होती है, साथ में आपका ऑब्जेक्टिवली आप उसको अटैम्प्ट करते हैं और ऑप्शंस होते हैं और आप एम सी क्यूज़ की तरह उसको अटैम्प्ट करते हैं।
I mean pen paper पे
और इसके बाद में मेंस होता है जहाँ पे सब्जेक्टिव पेपर्स होते हैं और आपको आपको लिख कर डिस्क्रिप्टिव फॉर्म में आंसर्स लिख के आंसर करना होता है।
कुछ चूँकि ये ऑब्जेक्टिव पेपर है, कुछ विद्यार्थी सभी जगहों पर टिक कर देते हैं, तो उसका कोई नुकसान होता है उन्हें?
सर इसके लिए नेगेटिव मार्किंग है, वन थर्ड नेगेटिव मार्किंग है दोनों ही पेपर्स में, और ये बहुत ही आ, आपको केयरफुली पेपर अटेम्प्ट करना होता है, ऑप्शंस देखकर, क्वेश्चंस अच्छे से पढ़ के, जितनी अच्छे से क्वेश्चंस पढ़ रहे हैं उतनी अच्छे से ऑप्शंस आप देखेंगे तो बहुत फ़ायदा रहेगा क्योंकि आप एलिमिनेट कर पाएंगे। ये कुछ ट्रिक्स हैं जो कि आप एग्जामिनेशन हॉल में एंटर करने से पहले आप ध्यान में रखें तो आपका कुछ एक्स्ट्रा मार्क्स आप एज ले सकते हैं दूसरों के मुकाबले।
क्या ऐसा भी होता है कि एक से ज़्यादा ऑप्शन सही हो सकते हों?
आ, सर
ऐसी कोई क्लोज बाई आंसर्स जो हैं।
सर। देर अप्रॉक्सीमेट, आपको अप्रॉक्सीमेशन पे चलना होता है। एलिमिनेट तभी कर पाएंगे जब कहीं ना कहीं आप लॉजिक से या आपने कहीं कुछ रिकलेक्शन आपको हो रहा है, आपने पढ़ रखा है, आपको कहीं अप्रोच वो लेके आनी पड़ेगी, आपको एनालिटिकली उसको देखकर ही एलिमिनेट करना होगा। दो ऑप्शंस हमेशा ही बहुत क्लोज लगते हैं, वहीं पर ही डिसाइड होता है कि आपका आंसर सही होने वाला है या गलत।
जी, और किसी तरह की कट ऑफ इसमें होती है?
सर कट ऑफ होती है, but it varies every year depending upon the difficulty level of the exam and the kind of candidates attempting the paper that year. Maybe people are very very well prepared, so उस हिसाब से वेरी करती है, फ्लक्चुएट करती है कट ऑफ। बट अगर आप एक सीरियस एस्पिरेंट हैं, आपने अच्छे से टाइम डिवोट किया है, मेहनत की है, कॉन्फिडेंस है, तो आप कट ऑफ क्लियर कर जाएंगे।
जी, हम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की अगर बात करें, जैसे आपने पहले ही कहा कि graduation, any graduation is eligible to appear, बाकी और किस तरह के एलिजिबिलिटी क्राइटेरियाज होते हैं?
जी। जी। ji. ji. सर एज का क्राइटेरिया होता है। फॉर इंस्टेंस जनरल के लिए 32 is the 21 to 32 की एज ब्रैकेट आपको होना ही चाहिए। यही एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बेसिक तो यही है, and it differs for people from different categories. For instance OBC, SC, ST, they would have a different criteria for this.
जी, अब हम बात करते हैं तैयारी की।
जी।
प्रीलिम्स की तैयारी कैसे की जाए?
सर ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि अगर आपने इस क्वेश्चन पे आपने मंथन किया है तो आपकी तैयारी बहुत छोटी हो जाएगी। फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट, जैसे uh, हम बात कर रहे थे, study the exam very well, it's very crucial. आप उसका नेचर समझिए, क्या डिमांड कर रहा है एग्ज़ाम आपसे वो समझिए। अगर आप वो कर लेते हैं, उसके बाद में आपको सेकेंड लेवल पे आना है सोर्सेज पे, क्योंकि आपने समझ लिया syllabus and then you look at the material that you need to study. उसके लिए आप चाहें तो बहुत सारे टॉपर्स के इंटरव्यूज़ आप देख सकते हैं। आपको एक right before you start preparing एक लिस्ट बनानी होगी, कॉन्साइज लिस्ट, और उस लिस्ट के अकॉर्डिंग आपको पढ़ाई अपनी करनी होगी और you have to make sure that you stick to that list, क्योंकि अगर आप ज़्यादा वेरी करेंगे तो आप बहुत ज़्यादा सिलेबस है, कंफ्यूजन होगा।
कंफ्यूजन होगा, बिल्कुल। कंटेंट बहुत ज़्यादा अवेलेबल है।
Correct. So, and the third uh, thing that you have to do is make very precise notes out of the syllabus that you study, because they say if you study it once, that means you've not studied it at all, क्योंकि आप रिवाइज ही नहीं कर पाएंगे और revision is the key to cracking this exam.
The more you revise the more you remember.
Absolutely. So हम जहाँ पर स्टडी मटेरियल की बात करते हैं, वहाँ पे the thumb rule we can follow is more is less is more. And then in case of our revision and preparing notes, we have to make sure कि हम बहुत ही छोटे फॉर्म में नोट्स बनाएं, revise more even if you study less, that that will save you through.
यानी कि आप कंसाइजली पहले कंटेंट अपना कलेक्ट कर लें, क्योंकि बहुत सारे फ्री रिसोर्सेज बहुत सारे अवेलेबल हैं, तो ई बुक्स भी बहुत सारी हो जाती हैं।
हाँ जी। हाँ जी।
दूसरा है कि उसमें से आप क्रिस्पी फॉर्म में नोट्स बनाएं और उस तरह के नोट्स जिनको आप बार बार रिवाइज कर सकें।
बिल्कुल। जी।
अगर मैं अपना एग्जाम्पल दूं तो मैंने एक बहुत ही छोटा सा रजिस्टर मेंटेन किया था प्रीलिम्स की प्रिपरेशन के लिए और मैंने उसमें सेक्शंस बनाए थे डिफरेंट, पॉलिटी के लिए एक सेक्शन, इकोनॉमिक्स के लिए एक सेक्शन, ऐसे ही डिफरेंट सब्जेक्ट्स के अकॉर्डिंग सेक्शन बना के उसके अंडर ही मैंने अपने बहुत ही बहुत ही शॉर्ट फॉर्म में नोट्स बनाए थे जो कि मैं एग्ज़ाम से पहले रिवाइज़ कर पाई थी। एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि एग्ज़ाम को देखते हुए कि दो दिन पहले आपको एग्ज़ाम से सब कुछ रिवाइज़ करना है, क्या आपके सामने जो किताब है आप उसे रिवाइज़ कर पाएंगे एग्ज़ाम से पहले, ये आपको हमेशा दिमाग में लेके चलना है। अगर एग्ज़ाम से एक दिन पहले आपके पास इतनी हिम्मत है, आपके नोट्स इतने कंसोलिडेटेड फॉर्म में है कि रिवाइज़ हो जाए, मतलब आप सही रास्ते पे हैं।
यानी कैप्सूल फॉर्म में आपके पास इंफॉर्मेशन होनी
बिल्कुल, एक स्नैपशॉट जैसा आपके पास होना ही चाहिए।
ज़रूरी है।
जी।
अब चूंकि सिर्फ 10 दिन ही बचे हैं, तो जो आखिरी समय की जो टिप्स होती हैं, इंपॉर्टेंट टिप्स, वो क्या होनी चाहिए?
सर ये बहुत ही क्रूशियल टाइम है और ये मेक और मार वाला टाइम है। अगर इस टाइम पे आप अपना uh, कुछ एक फैक्टर्स हैं अगर आप ध्यान रखें तो आपके चांसेस इम्प्रूव हो सकते हैं। पहला ऐसा फैक्टर है कि आप अपना जो स्लीप साइकिल है उसको अलाइन करिए अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो। बहुत ज़रूरी है कि अगर आप एग्ज़ाम देने के टाइम पे आप सो रहे हैं और शाम रात में पढ़ रहे हैं तो वो आपको अफेक्ट करेगा ही कहेगा, तो आपको ये चीज़ अपनी मेंटेन करनी है। सेकंड is कोई भी नया रिसोर्स, कोई भी नया मटेरियल आपको नहीं देखना है, सिर्फ अपने नोट्स, अपने कॉन्फिडेंस रखिए कि आपके जो नोट्स हैं वो सफिशेंट हैं, आपकी तैयारी सफिशेंट है, उन्हीं को रिवाइज़ करिए, जितनी बार कर सकेंगे उतना अच्छा रहेगा। Third would be personal health के बारे में अगर बात करें तो अच्छे से खाना खाइए, जंक फूड अवॉइड करिए, अपनी प्रॉपर रेस्ट लीजिए, बहुत ज़रूरी है। गर्मी है, do not step out in the sun, तो ये इंपॉर्टेंट है कि आप अपना ध्यान रखें। Apart from this, to my mind, if you stay away from comparative analysis जिसमें हम लग जाते हैं कि बाकी लोगों ने कितना पढ़ लिया, क्योंकि ये बहुत ही क्रिटिकल टाइम है, इसमें आप अपने पर ध्यान दीजिए, अपनी तैयारी पे ध्यान दीजिए, तो ये चीज़ें आपको uh, फ़ायदा करेंगी।
किस तरह की मिस्टेक्स आमतौर पर विद्यार्थी एग्जामिनेशन में कर देते हैं?
Sir, number one mistake is not to have the self belief. जो ये डाउट है अपने आप में, डिस्पाइट योर प्रिपरेशन, आपने, आपको पता है आपने हंड्रेड परसेंट दिया है, फिर भी आपकी एनजाइटी क्यों आती है? क्योंकि आप डाउट में रहते हैं, आपको कहीं ना कहीं कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है तैयारी पे। तो एक चीज़ है कि आपको उसको ओवरकम करना ही पड़ेगा। Before you enter the examination hall, कितनी भी तैयारी है, you have to ensure that you are going with your with your head, absolutely, with your head on your shoulders, you are fully ready for it.
पूरा आत्मविश्वास से आगे बढ़े।
आप जितनी, आप ये भी मानिए कि जितनी आपकी तैयारी है उसके हिसाब से पेपर निकल जाएगा। You need to have that confidence because at the end of the day it is the question is such that you need to be confident about answering that question. So I think <laughs> ये बहुत ज़रूरी है।
क्या अलग होता है जो विद्यार्थी मेरिट में आ जाते हैं और जो नहीं आ पाते हैं?
सर ये <laughs> बहुत रेलेवेंट क्वेश्चन है एंड ये अपने एक्सपीरियंस से मैं बता सकती हूँ कि to begin with I think You need to understand your why for writing this uh, exam. Why do you want to do this? Why do you want to get into civil services? That why is something that will take you forward in this decision. And whenever you find a setback, कभी भी failures आते हैं सामने, आप अपने why के ऊपर जाएंगे, you will find that anchor that will help you stay strong, stay steadfast. So वो why को टटोलिए, अपने मन को टटोलिए कि मुझे क्यों करना है, क्योंकि वहीं से आपको फायर और फ्यूल सारा कुछ मिलने वाला है।
इंस्पिरेशन वहीं से आती है,
Definitely. Second thing, I think you need to uh, be single minded about this कि करना है तो यही करना है। अगर आप ज़रा भी डिस्ट्रैक्टेड रहेंगे तो एग्ज़ाम नहीं निकलेगा। एग्ज़ाम डिमांड करता है आपसे कि आप बहुत ही सिंगल माइंडेड डेडिकेशन से आप करें। Third thing would be sir, you need to be absolutely disciplined about, you need to be consistent. ये चीज़ें साथ में चलती हैं, कंसिस्टेंट हैं तो डिसिप्लिन भी रहेंगी। तो uh, और कहीं पे आपको रेडी रहना है कि कितनी बार भी इनविटेशन आए, फैमिली गैदरिंग्स हैं, कोई भी सोशल एंगेजमेंट्स हैं, you have to say no, you need to be willing to say no.
वो अवॉइड करना पड़ेगा।
And sir, it's important to remember that nobody here is more gifted than you are. Remember that they are just working harder than you are. अगर वो उनका चांस बेटर है, just because they're not more gifted, they're working harder.
Hard work is the key, proper planning के साथ में।
Absolutely, yes.
इंसेप्शन कैसे होना चाहिए, कितना समय, यानी कब से विचार शुरू हो जाना चाहिए? यूजुअली ग्रेजुएशन के बाद लोग अटेम्प्ट करना शुरू करते हैं।
Sir, again it's very subjective. For somebody, uh, हो सकता है कि वो जो फिफ्थ स्टैंडर्ड में थे तब से उनका कोई ड्रीम कोई सामने हो गया, अब किसी ने बात कर दी हो, जिक्र कर दिया हो। हो सकता है कोई लेट ट्वेंटीज़ में है और उनको तब ख्याल आ रहा है कि ये भी एक करियर ऑप्शन है जो एक्सप्लोर कर सकते हैं। So it becomes very different for different people sir.
जी, उम्मीद करते हैं कि रंजीता जी से हमारी बातचीत आपको पसंद आई होगी और जो इनकी सक्सेस स्टोरी जो मुझे ख़ास तौर से आपकी बात अपील की कि आपने ओपन स्कूल से पढ़ाई की और फिर ये सफलता हासिल की, आप एक निश्चित तौर पर प्रेरणा स्रोत हैं और हमारे तमाम युवा साथी जो तैयारी कर रहे हैं या करने वाले हैं उन सभी को हम शुभकामना देते हैं और आपका अनेक अनेक धन्यवाद। आप स्टूडियो में आए, अच्छी अच्छी बातें हमारे साथ शेयर की और आपकी आगे की यात्रा के लिए अनेक अनेक शुभकामनाएं।
Thank you so much sir.